जैसा कि आप सभी लोग पता है कि कल बीपीएससी की तरफ से बीपीएससी टीआरई थर्ड के PAPER LEAK मामले को लेकर जो आपके बीपीएससी के नए अध्यक्ष हैं उनके तरफ से यहाँ पर एक मीटिंग जो है पक्का किया गया और उस मीटिंग में यही आपके फाइनली जो है वो निर्णय लिए गए कि जो आपकी आर्थिक अपराध इकाई हैं जिनके तरफ से BPSC TRE third PAPER LEAK मामले को लेकर जो आपका साक्ष्य और रिपोर्ट बीपीएससी को दिया गया तो उससे यहाँ पर आयोग जो है संतुष्ट नहीं है और आयोग की तरफ से यही बोला गया कि आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से और यहाँ पर ठोस सबूत आपके प्रस्तुत किए जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो आपका टीआरई थर्ड का PAPER LEAK का मामला है जो कि यहाँ पर रद्द करने को लेकर यहाँ पर बोला जा रहा है तो उस पर यहाँ पर आयोग की तरफ से आपका निर्णय जो है वो लिया जाएगा। और यहाँ पर जो आपकी आर्थिक अपराध इकाई है उनके तरफ से यहाँ पर स्पष्ट रूप से क्लियर जो है आपका स्वीकार लिया गया है कि ये जो आपका टीआरई थर्ड का पेपर है जो कि आपका 15 मार्च 2024 को बीपीएससी की तरफ से आपका कंडक्ट कराया गया था तो उसमें यहाँ पर क्या है कि बहुत बड़े स्तर पर आपके यहाँ पर धांधली और यहाँ पर चीटिंग जो है आपका किया गया है। और ये जो आपका PAPER LEAK है आपके एग्जाम से दो दिन पहले ही जो है आपका पेपर यहाँ पर लीक जो है आपका हो चुका है। और यहाँ पर कल जो आपका मीटिंग हुआ था तो उस मीटिंग के बाद यहाँ पर सभी न्यूज़पेपर में आप यहाँ पर देखेंगे तो अलग अलग तरीके से आपके यहाँ पर जो है वो डिस्कस किए गए कि किस तरीके से आपका यहाँ पर मीटिंग के बाद आयोग की तरफ से आपके यहाँ पर निर्णय जो है वो लिए गए हैं। देखिए आप यहाँ पर स्पष्ट रूप से एक शब्द में यदि आप यहाँ पर बोलना चाहेंगे कि टीआरई थर्ड का पेपर आपका रद्द हो जाएगा तो इतना जल्दी कहना भी यहाँ पर बहुत मुश्किल है। और यदि आप यहाँ पर बोलते हैं कि टीआरई थर्ड का पेपर आपका रद्द नहीं होगा तो ये भी कहना मुश्किल है, क्योंकि आयोग की तरफ से कोई भी आपका आयोग है वो स्टार्टिंग में उनके तरफ से यही बोला जाता है कि ये जो आपका पेपर है वो आपका लीक नहीं हुआ है, वो आपका पेपर सही तरीके से हुआ है या फिर उसमें बहानेबाजी जो है वो आपकी लगाई जाती है। लेकिन उसके बाद जो भी आपका जाँच टीम हो या फिर अभ्यर्थियों की तरफ से लगातार आंदोलन किया जाता है, मांग किया जाता है, तो फिर उसके बाद यहाँ पर जो आपका एग्जाम वगैरह रहता है वो आपका यहाँ पर रद्द जो है आपका हो जाता है। इसके पहले अभी आपने हाल ही में देखा होगा उत्तर प्रदेश में यूपी पुलिस का एग्जाम हुआ था, अभ्यर्थियों की तरफ से आंदोलन किया गया तो फिर वहाँ पर यूपी पुलिस का भी एग्जाम जो है आपका रद्द हो गया। आर ओ आर ओ का भी वही मैटर था, फिर अभ्यर्थियों की तरफ से आंदोलन किया गया, लगातार दस दस बारह बारह दिन आंदोलन किए तो फिर उसके बाद आयोग की तरफ से आपका जो एग्जाम है उसे यहाँ पर जो है कैंसिल कर दिया गया। नहीं तो आयोग की तरफ से साफ तौर पर आपका नकाजा नकारा जा रहा था कि ये जो आपका एग्जाम है उसमें किसी भी तरीके का आपका चीटिंग जो है वो नहीं हुआ है। लेकिन आप यूपी के एग्जाम को लेकर देखेंगे तो उसमें यहाँ पर बहुत बड़े स्तर पर जो आपका बीपीएससी टीआरई थर्ड वाला हुआ है तो उसमें यहाँ पर आपका चीटिंग हुआ है और चीटिंग होने के साथ वो आपका पकड़ा भी गया है और जो आपके जांच टीम है आर्थिक अपराध इकाई उनके तरफ से यहाँ पर स्वीकारा भी गया है। यदि मान लीजिए इसमें इग्नोर किया जाता तो फिर यहाँ पर बहुत मुश्किल होता, लेकिन जो जाँच टीम है उनके तरफ से यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है कि बहुत बड़े स्तर पर यहाँ पर आपका सेटिंग और यहाँ पर जो आपका धांधली है वो आपका यहाँ पर जो है बीपीएससी टीआरई थर्ड के पेपर में जो है आपका हुआ है। देखिए यहाँ पर जो आपके बीपीएससी के नए अध्यक्ष हैं या फिर जो आपका आयोग है उनकी तरफ से ये आपका बहाना लगाकर यहाँ पर बचा जा रहा है या फिर पेपर रद्द न करने को लेकर आपका यहाँ पर बोला जा रहा है कि यहाँ पर उनके तरफ से बोला जा रहा है कि ये जो आपका टीआरई थर्ड का पेपर हुआ था तो पेपर आपका समाप्त हो चुका था और जो आपका सेकंड शिफ्ट का पेपर था वो आपका यहाँ पर स्टार्ट हो चुका था। उसके बाद यहाँ पर क्या है कि आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से ये जो आपका जाँच है वो आपका यहाँ पर किया गया और जो अभ्यर्थी पकड़े गए थे हजारीबाग से वो उनका मतलब जो टाइमिंग था वो यहाँ पर आपका पेपर जो है आपका सेकेंड शिफ्ट का आपका स्टार्ट था और फर्स्ट शिफ्ट का आपका पेपर जो है जो है आपका समाप्त हो चुका था। इसलिए यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका बोला गया था कि एग्जाम स्टार्ट होने से पहले प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में किसी भी तरीके का साक्ष्य आपके आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से जो है आपके नहीं दिए गए हैं, इसीलिए ये जो आपका पेपर है वो आपका यहाँ पर रद्द नहीं होगा। लेकिन आयोग की तरफ से ऐसा भी आपका बोला गया कि और यहाँ पर ठोस सबूत PAPER LEAK मामले को लेकर यहाँ पर प्रस्तुत किया जाता है तो फिर उसके बाद यहाँ पर आपका टीआरई थर्ड का जो आपका एग्जाम होगा उसे यहाँ पर रद्द करने को लेकर आपका यहाँ पर निर्णय जो है आपका लिया जाएगा। यानी आयोग की तरफ से बोला जा रहा है कि अभी और यहाँ पर ठोस सबूत आ जाता है तो यहाँ पर जो आपका टीआरई थर्ड का पेपर है वो यहाँ पर आपका रद्द जो है वो किया जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो उसी को लेकर यहाँ पर आपका बोला गया है और यहाँ पर जो आपकी आर्थिक अपराध इकाई है और यहाँ पर एसआईटी का भी यहाँ पर गठन किया गया है और फिर फिर यहाँ पर जांच टीम जो है वो लगी है और और यहाँ पर जो है आपके ठोस साक्ष्य जो है वो सबूत मिलेंगे। तो ये आपको जो आर्थिक अपराध इकाई है और यहाँ पर जो जाँच टीम है उनके तरफ से आयोग को जो है और यहाँ पर जाँच करने के बाद ये जो आपका रिपोर्ट है वो आपका यहाँ पर जो है वो सौंपा जाएगा। और यहाँ पर हजारी के बारे में, हजारीबाग के बारे में जो है आपका जिक्र किया गया कि वहाँ से अभ्यर्थियों को पकड़ा गया। और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपके जो आपके शेड्यूल वगैरह है किस तरीके से यहाँ पर था, तो अभ्यर्थियों की तरफ से यहाँ पर बीच में ही जो है आपका बदल दिया गया क्योंकि उनको यहाँ पर शक हो गया था कि हमारे पीछे कोई लगा है और हमको यहाँ पर पकड़ लेगा, तो उसके बारे में यहाँ पर जो है वो जिक्र किया गया है। और यहाँ पर जो आपकी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के जो कार्यकर्ता हैं और जो यहाँ पर अभ्यर्थी हैं उनके तरफ से यहाँ पर बीपीएससी के जो नए चेयरमैन हैं उनका यहाँ पर पुतला जो है आपका फूका गया और यहाँ पर बोला गया कि इतना साक्ष्य मतलब इससे ज़्यादा यहाँ पर आपका साक्ष्य क्या हो सकता है, एडमिट कार्ड के पीछे आपके आंसर के लिखे हुए हैं। और आपने देखा था व्हाट्सअप पे जो है आपका वायरल हुआ था और हजारीबाग से पकड़े गए थे और उसके बाद ही आपका एग्जाम से एक दिन पहले ही पटना से जो है कुछ अभ्यर्थियों को पकड़ा गया, फिर उन अभ्यर्थियों को पकड़ा गया तो उनके तरफ से सौ गिरोह का जो है वो नाम बताया गया कि इस तरीके से आपका PAPER LEAK को लेकर वो लोग गिरोह जो है इसमें जो है वो अपनी सेंधमारी करने के लिए जो है वो लगे हैं। और दो दिन पहले ही यानी कि आपका पंद्रह तारीख को एग्जाम हुआ था, लेकिन तेरह तारीख को ही यहाँ पर क्या है कि जो आपके आर्थिक अपराध इकाई हैं उनको यहाँ पर सूचना जो है मिल चुका था कि ये जो आपका टीआरई थर्ड का पेपर है वो आपका यहाँ पर जो है वो लीक हो चुका है। और इस न्यूज़पेपर में भी देखेंगे तो इसमें भी आपका वही बोला गया कि और यहाँ पर साक्ष्य उपलब्ध होने के बाद ये जो आपका टीआरई थर्ड का पेपर है उस पर यहाँ पर रद्द करने को रद्द करने का निर्णय आपके आयोग की तरफ से जो है वो लिए जाएंगे। और यहाँ पर अभी देखेंगे तो जो आपकी आर्थिक अपराध इकाई है और यहाँ पर जो आपके बिहार लोक सेवा आयोग है वो दोनों लोग यहाँ पर आमने सामने है, क्योंकि आयोग बोला है कि PAPER LEAK नहीं हुआ है और यहाँ पर जो आपकी आर्थिक अपराध इकाई और यहाँ पर जो साइबर है उनके तरफ से बोला जा रहा है कि नहीं ये आपका PAPER LEAK हुआ है। और यहाँ पर ये जो आपका PAPER LEAK हुआ है वो आपका एग्जाम से दो दिन पहले यानी तेरह तारीख को ही यहाँ पर आपका जो सूचना है वो आपका यहाँ पर मिल चुका था कि ये जो आपका एग्जाम है टीआरई थर्ड का वो आपका यहाँ पर इसका पेपर जो है वो आपका लीक हो चुका है। और यहाँ पर टोटल वैकेंसी को लेकर बोला गया कि सतासी हज़ार सात सौ चौहत्तर वैकेंसी, जिसके लिए यहाँ पर तीन लाख चौहत्तर हज़ार टोटल यहाँ पर आवेदन जो है आपके किए गए हैं। और टोटल इसमें आप देखेंगे तो पाँच लाख के लमसम आवेदन है, क्योंकि बहुत सारे जो शिक्षक हैं वो कई वर्ग में अपना आवेदन जो है वो किए हैं। यहाँ पर आपके हजारीबाग के बारे में जिक्र किया गया और यहाँ पर देखिए आयोग की तरफ से जो आपका बचा जा रहा है इसी को बहाना लेकर जो है आपका बचा जा रहा है, क्योंकि आयोग की तरफ से यहाँ पर बोला गया कि पंद्रह मार्च को जो दोपहर में यहाँ पर ढाई बजे यहाँ पर क्या है कि आपका जाँच करके आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से यहाँ पर उपलब्ध कराया गया था कि ये जो आपका टीआरई थर्ड का पेपर है आपका यहाँ पर लीक हुआ है और अभ्यर्थियों को यहाँ पर पकड़ा गया, जो कि अढ़ाई बजे यहाँ पर जो है आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से ऐसा आपका डाटा दिया गया था बीपीएससी को। लेकिन यहाँ पर क्या है कि जो आपका फर्स्ट शिफ्ट का पेपर था तो आपका ये जो है बारह बजे ही आपका प्रथम शिफ्ट का आपका पेपर समाप्त हो चुका था और जो आपका दूसरी पारी का पेपर था तो वो आपका यहाँ पर पेपर अढ़ाई बजे से स्टार्ट था। यानी कि ये जो आप देखेंगे तो आपका पहले शिफ्ट का पेपर समाप्त हो चुका था और दूसरे शिफ्ट का पेपर आपका यहाँ पर स्टार्ट हो चुका था। उसके बाद यहाँ पर क्या है कि आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से आपका साक्ष्य उपलब्ध कराया गया। इसीलिए इसको इसको लेकर आयोग की तरफ से बोला जा रहा है कि जब यहाँ पर आपका पेपर समाप्त हो चुका था और पेपर आपका यहाँ पर स्टार्ट हो चुका था तो फिर यहाँ पर जब आपका यहाँ पर चीटिंग पकड़ा गया तो वो यहाँ पर जो है आपका ठोस सबूत इसे हम यहाँ पर जो है वो नहीं मानेंगे। इससे भी ज़्यादा ठोस सबूत आएगा तभी हम इस टीआरई थर्ड का जो मैटर होगा उस पर हम यहाँ पर जो है वो निर्णय लेंगे। यानी आयोग की तरफ से अभी भी आपका बोला जा रहा है कि ठोस सबूत आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से यदि दिया भी जाता है तो उसकी हम यहाँ पर जो है वो समीक्षा करेंगे। यानी ऐसा नहीं है कि कोई ठोस सबूत अभी भी आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से दिया जाएगा तो फिर हम यहाँ पर उस पेपर को जो है वो रद्द करेंगे, यानी उस पर अभी समीक्षा करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पर जो है वो निर्णय लेंगे कि फिर ये आपका जो है क्या होगा, यानी उससे भी और यहाँ पर ज़्यादा आपका और यहाँ पर ठोस सबूत चाहिए या फिर उसी सबूत पर हम इस टीआरई थर्ड के पेपर को यहाँ पर रद्द जो है वो कर देंगे। और इस न्यूज़ पेपर में भी देखेंगे तो उसी वहीं आपका बोला गया कि और यहाँ पर साक्ष्य आपके ई ओ यू यानी आर्थिक अपराध इकाई से जो है बीपीएससी की तरफ से यहाँ पर जो है आपका मांगा गया है। और इसमें आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर आयोग की तरफ से वहीं आपका बोला गया है कि जब परीक्षा से पहले अभ्यर्थियों के ऊपर कार्रवाई जो है आपका हो चुका और उनको यहाँ पर पकड़ लिया गया तो फिर यहाँ पर इसे हम यहाँ पर पेपर लीक कैसे मानेंगे, क्योंकि यदि वो नहीं पकड़े जाते और पेपर लीक कर देते तब हम यहाँ पर पेपर लीक मानते, लेकिन परीक्षा से पहले उन लोग को यहाँ पर पकड़ लिया गया और उनके खिलाफ यहाँ पर कार्रवाई हुआ तो हम यहाँ पर इस मैटर को लेकर पेपर लीक जो है हम यहाँ पर नहीं मानेंगे। तो देखिए बीपीएससी के जो नए अध्यक्ष हैं वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इग्नोर कर रहे हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि बहुत बड़े स्तर पर यहाँ पर आपका टीआरई थर्ड का आपका पेपर जो है वो लीक हुआ है, लेकिन उनकी तरफ से पूरा यहाँ पर कोशिश किया जा रहा है कि जो यहाँ पर फर्जीवाड़ा किए हैं उनको यहाँ पर बचाया जा सके। और यहाँ पर जो आपके आर्थिक अपराध इकाई हैं उनके तरफ से यहाँ पर बोला गया है कि तेरह मार्च को ही यहाँ पर जो आपका पेपर था वो आपका यहाँ पर लीक हो चुका था और आर्थिक अपराध इकाई को सूचना जो है आपका मिल चुका था और यहाँ पर दो सौ सत्तर अभ्यर्थियों को पकड़ा गया है, ऐसा जो है आपका बोला गया है। ये तो देखिए आज के न्यूज़पेपर में यहाँ पर आपका किस तरीके से आयोग की तरफ से और जो आपके आर्थिक अपराध इकाई हैं वो लोग यहाँ पर किस तरीके से आमने सामने उसको लेकर आपका यहाँ पर दिया गया है। लेकिन यहाँ पर जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनकी तरफ से यहाँ पर साफ तौर पर बोला गया है कि ये जो आपका टीआरई थर्ड का पेपर दोनों शिफ्ट का पेपर, चाहे आपका फर्स्ट शिफ्ट में जूनियर का पेपर या फिर सेकंड शिफ्ट में आपका प्राइमरी का पेपर, यदि आपका ये पेपर रद्द नहीं होता है तो यहाँ पर अभ्यर्थियों की तरफ से आंदोलन जो है वो किया जाएगा। तब तक आंदोलन किया जाएगा जब तक यहाँ पर आयोग की तरफ से पेपर रद्द करने का लेकर आपका निर्णय जो है वो नहीं लिया जाता है। क्योंकि आप यदि बोलते हैं कि फर्स्ट शिफ्ट में आपका पेपर लीक नहीं हुआ है तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं है, क्योंकि दो दिन पहले ही आपका पेपर जब लीक हुआ है तो ऐसा थोड़े ही कि दो दिन पहले आपका पेपर लीक होगा तो सिर्फ आपका प्राइमरी का ही लीक होगा, दोनों वर्ग का यहाँ पर जो आपका पेपर है वो आपका यहाँ पर लीक जो है आपका हुआ है। तो देखिए बिना आंदोलन किए और बिना अपनी मांग किए यहाँ पर आयोग की तरफ से बहुत मुश्किल है कि यहाँ पर आपके कोई उस तरीके से निर्णय जो है वो लिए जाएंगे, लेकिन निश्चित तौर पर यहाँ पर अभ्यर्थी नहीं मानेंगे उनके तरफ से। आज ही आप देखिएगा, क्योंकि कल बहुत सारे अभ्यर्थियों को यहाँ पर इंतजार था कि आयोग की तरफ से आपका निर्णय जो है वो ले लिया जाएगा, क्योंकि इतने बहुत ज़्यादा आपके साथ आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से उपलब्ध कराने के बाद जो आपके बीपी आयोग हैं उनको यहाँ पर रिपोर्ट जो है आर्थिक अपराध इकाई की तरफ से जो है आपका सौंप दिया गया था। लेकिन उसके बाद ही भी आयोग की तरफ से यहाँ पर उसे इग्नोर करते हुए यहाँ पर साफ तौर पे मना कर दिया गया कि इतना साक्ष्य आपका मतलब इस, इस साक्ष्य से हम यहाँ पर संतुष्ट नहीं है, इससे भी और यहाँ पर कठोर कठोर साक्ष्य आएगा उसकी समीक्षा करेंगे, उसके बाद ही हम यहाँ पर टीआरई थर्ड PAPER LEAK मामले को लेकर रद्द करने को मामले को लेकर हम उस पर जो है वो निर्णय लेंगे। तो अभ्यर्थियों की तरफ से आज यहाँ पर देखिए आंदोलन तो यहाँ पर किया जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर क्या जो है आपका होता है, लेकिन निश्चित तौर पर आंदोलन करने के बाद ये आपका मामला सरकार के पास तो पहुंच गया ही है, पहले से सरकार को यहाँ पर पता है, लेकिन आंदोलन का यहाँ पर जब पता चलेगा और अभी आपका 2024 का लोकसभा इलेक्शन है तो उसमें भी आपका काफ़ी ज़्यादा किरकिरी होगा, तो यहाँ पर मैक्सिमम चांस है कि जो आपका टीआरई थर्ड का पेपर है वो आपका यहाँ पर रद्द हुआ जो है वो आपको यहाँ पर जो है वो देखने को मिलेगा। बस इसमें थोड़ा सा दो चार दिन का और यहाँ पर जो है आपके समय जो है वो लगेंगे, क्योंकि लोकसभा इलेक्शन के कारण ही आपने देखा होगा यूपी का, यूपी पुलिस का पेपर आपका रद्द हुआ और आर ओ आर ओ का पेपर जो है आपका रद्द हुआ, नहीं तो यूपी में बहुत मुश्किल था कि वो जो आपका पेपर था वो आपका यहाँ पर रद्द होता, लेकिन इलेक्शन के कारण इतना किरकिरी आपका हो रहा था और बहुत बड़े स्तर पर आपके यहाँ पर चीटिंग और फर्जीवाड़ा किया गया था। फिर उसके बाद आपके जो मुख्यमंत्री हैं उनके तरफ से यहाँ पर निर्णय लिया गया कि दोनों वर्ग का पेपर जो है आपके मतलब दोनों पेपर चाहे आपका पुलिस का हो या फिर आर ओ आर ओ का हो, उसे यहाँ पर निरस्त करते हुए छः महीने के अंदर फिर से दोबारा जो है आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाए। बाकी यहाँ पर ये भी बोलेंगे कि जो माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं, जो कि आप लोग का एग्जाम अभी तक आपका यहाँ पर नहीं हुआ है, तो आप लोग अपनी तैयारी भी जो है वो करते रहेगा, क्योंकि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी आप लोग सिक्स टू एट में भी जो अपना फॉर्म जो है वो सबमिट किए होंगे और नाइन टू टेंथ में भी अपना फॉर्म जो है वो सबमिट किए होंगे। और ये जो आपके रद्द करने को लेकर है, इसको लेकर आप लोग यहाँ पर सोच रहे होंगे कि कब तक आपका यहाँ पर एग्जाम रद्द हो, फिर उसके बाद आपका एग्जाम वगैरह में जो है आपका डिले होगा। तो हो सकता है कि इस मामले को लेकर ज़्यादा आपका किरकिरी होता है, तो जो आपका बचा हुआ एग्जाम है उसका भी डेट आपका बीपीएससी की तरफ से जो है वो जारी कहीं ना कहीं कर दिया जाए, क्योंकि आप लोग यदि सोचेंगे कि आचार संहिता के कारण आपका एग्जाम वगैरह नहीं होगा तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं है। जो आपका आचार संहिता है इस बार का, उसमें साफ तौर पर आपका बोला गया है कि कोई नया वैकेंसी भी आ सकती है, एग्जाम भी हो सकता है, रिजल्ट भी आ सकता है और ज्वाइनिंग वगैरह कुछ भी हो वो यहाँ पर आपका कंप्लीट हो सकता है, उसमें यहाँ पर किसी भी तरीके का आपका दिक्कत नहीं है। और आचार संहिता लगने के बाद आपका पेपर भी होता है, क्योंकि कल आपका आचार संहिता लगा था, कल आपने देखा था झारखंड का पीसीएस का जो है आपका एग्जाम हुआ था, तो इसलिए आप उसका भी जो है वो तैयारी करते रहिएगा। जो आपका बचा हुआ टीआरई थर्ड का एग्जाम है उसका चांस है कि आपका होली के बाद ही आपका एग्जाम जो है उसका कंडक्ट करा लिया जाएगा। बाकी हो सकता है कि आपका 2024 के लोकसभा इलेक्शन के बाद भी आपका एग्जाम हो, लेकिन आप अपना पूरा फोकस होली के बाद मानकर जो है आप अपना तैयारी जो है वो करिएगा, क्योंकि एग्जाम डेट यदि आ जाएगा और आप लोग सोचेंगे कि इलेक्शन के बाद जो है आपका यहाँ पर एग्जाम होगा तो फिर आपको यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर घाटा जो है वो लगेगा। तो इसलिए अपनी तैयारी भी जो है करते रहेगा। बाकी जो भी यहाँ पर अभ्यर्थियों की तरफ से या फिर जो भी आप लोग को यहाँ पर सूचना मिलता है टीआरई थर्ड को लेकर या फिर ट्विटर कंपेयर को लेकर, तो आप यहाँ पर अलर्ट जो है वो रहेगा, क्योंकि आप यदि हेल्प नहीं करेंगे आप लोग को लगेगा कि हम यहाँ पर हेल्प नहीं करेंगे, कोई दूसरा यहाँ पर हेल्प करेगा ही, और पेपर जब यहाँ पर आपका रद्द होगा तो सभी लोगों का यहाँ पर रद्द होगा। तो देखिए इसी तरीके से सभी लोग सोचेंगे तो यहाँ पर बहुत मुश्किल है, क्योंकि आयोग की तरफ से यही तो सोचा जाता है कि जो आपका संगठन है वो आपका यहाँ पर कमजोर हो और उसके बाद यहाँ पर कुछ लोग हो तो यहाँ पर साफ तौर पर मना कर दिया जाएगा कि यहाँ पर कुछ लोग हैं जिनके तरफ से यहाँ पर पेपर रद्द करने को लेकर आपका मांग किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर उन लोग का पेपर अच्छा नहीं गया होगा लेकिन यहाँ पर आप लोग यदि सपोर्ट करते हैं और यहाँ पर आप लोग का ट्विटर कैंपेन हो या फिर जो कुछ भी हो, यदि यहाँ पर आप लोग का मांग रहता है तो निश्चित तौर पर आयोग की तरफ से, बीपीएससी की तरफ से टीआरई थर्ड का पेपर आपका रद्द जो है वो कर दिया जाएगा। तो ये आपके आज को लेकर अपडेट है। बाकी जैसे भी आपके अन्य अपडेट आते हैं या फिर इन्फॉर्मेशन आते हैं, आप सभी लोगों को पता है कि हम इस platform right to education India जो शेयर कर ही देते हैं। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.